तो मैं देखने गया था अपने एक्स सुपरमैन यानी कि Henry Cavill की आई ताजा ताजा फिल्म Argylle, जो एक स्पाई कॉमेडी Thriller मूवी है। दो घंटे उन्नीस मिनट की ये फिल्म कैसी है, आइए बात करते हैं। वेल हेलो, मेरा नाम है Yogi और हमारी मुलाकात बार बार होगी। सबसे पहले तो इस फिल्म की हाइप नहीं है भाई, नहीं सीरियसली। मैं जिस शो में गया था वो थिएटर एक्चुअली पूरा खाली था, दो तीन ही लोग थे, उसमें भी एक कपल ही था जो ऑब्वियसली मूवी तो देखने।
तू समझा? हाँ। नहीं, तू समझा नहीं।
सो, इस मूवी के बारे में या तो लोगों को पता ही नहीं है या लोग इंटरेस्ट ही नहीं ले रहे हैं। वैसे इंटरेस्ट लेने लायक है कि नहीं बताता हूं। बात करें मूवी की तो भाई इसकी स्टोरी भले ही एक स्पाई जॉनरा से हो, लेकिन स्टोरी टेलिंग एंड कॉन्सेप्ट बहुत हटके दिखाया मेरा तोता, लेकिन स्टोरी टेलिंग एंड कॉन्सेप्ट बहुत हटके दिखाया गया है एक राइटर के नजरिए से। I mean first half में तो आपको ऐसा ही लगेगा कि आप एक सुपरनैचुरल फिक्शनल स्टोरी तो नहीं देख रहे। ज्यादा नहीं बताऊंगा नहीं तो स्पॉइलर हो जाएगा, बट जिस तरह से राइटर के फिक्शनल कैरेक्टर को रियल लाइफ से जोड़ा गया है वो बढ़िया था गुरु।
तेरा तो गेम बजाना पड़ेगा।
साथ ही में इस फिल्म के Action सीक्वेंसेस एंड एडिटिंग मुझे सबसे ज्यादा अच्छी लगी, जिसका बेस्ट एग्जांपल आपको इसके ट्रेन सीक्वेंस में मिलेगा, जहां अच्छी खासी फाइट चल रही है एंड कैरेक्टर्स ऐसे स्विच हो रहे हैं। एक्सीलेंट। I mean दो एक्टर्स एक ही फाइट लड़ रहे हैं एकदम सेम तरीके से, मतलब जो भी वहां चल रहा था वो किसी जादू से कम नहीं था। अब जहां ये राइटर वाली बात मैंने बोली वो इसका फर्स्ट हाफ था, तो वही इसका सेकंड हाफ इस बात को पूरी तरह बदल देता है with lot of twist and turns. हालांकि इस मूवी को ट्रेलर के जरिए भले ही Henry Cavill को दिखाकर बेचा जा रहा हो, लेकिन इसमें उनका एक बस एक एक्सटेंडेड कैमियो अपीयरेंस ही है। इवन अपने John Cena का भी छोटा सा कैमियो आपको मिल जाएगा, जो कि ठीक ठाक अच्छा था। बाकी सब अच्छा चल ही रहा था कि क्लाइमैक्स काफी बचकाना सा कर दिया। लास्ट की फाइट बहुत अननेचुरल सी लगती है एंड बस आप अपने दिमाग में चल रहे सवालों के साथ उलझ जाते हो कि हैं ऐसे कैसे। But acting wise, cinematography wise, action wise movie one time watch तो जरूर है। एकदम ऐसा हार्डकोर सजेशन नहीं है कि जाओ जाके देखो ही, आप आराम से इसका ओटीटी पर आने का वेट भी कर सकते हो या दूसरा रास्ता तो यूज कर ही सकते हो। वैसे मूवी के कुछ एक ट्विस्ट एंड टर्न्स छोड़ दिए जाए तो आपको दिमाग ज्यादा नहीं लगाना है, बस एंजॉय।
चुप कर! अब मैं बात कर रही थी, तू सुनेगा। Shut up!
वैसे मूवी के कुछ एक ट्विस्ट एंड टर्न्स छोड़ दिए जाए तो आपको दिमाग ज्यादा नहीं लगाना है, बस एंजॉय करना है। मैंने Hindi Dubbed वर्जन में देखी एंड डबिंग भी काफी अच्छी की गई है, कोई वल्गर सीन्स वगैरह नहीं है, ना ही कोई गाली गलोच। Dua Lipa वाला डांस सीक्वेंस लग ही रहा था कि कुछ तो गरम कर रहे हैं ये लोग।
जली ना तेरी भी जली ना।
लेकिन सॉरी भाई लोग, आपको ठंडा ही थिएटर के बाहर निकलना पड़ेगा। मूवी ज्यादा लंबी नहीं लगती इसके एक्शंस एंड ट्विस्ट की वजह से, तो आप पॉपकॉर्न लो, मूवी देखो, एंजॉय करो और भूल जाओ, बस। <clears throat> चुप रहना रे। हाँ, एक क्रेडिट सीन है जो आई थिंक इसके प्रीक्वल की ओर इशारा कर रहा है। ओवरऑल ये एक ठीक ठाक वन टाइम वॉचेबल मूवी है जिसको मेरी तरफ से मिलेगा 2.5 आउट ऑफ 5 स्टार्स।
में घुस जाओ इंसान के।
जिसको मेरी तरफ से मिलेंगे 2.5 आउट ऑफ 5 स्टार्स। मिलते हैं अगले वीडियो में, बाय। अब नहीं चिल्लाएगा।